और ये हमारा ना यूनिट नंबर थर्ड है। टोटल पाँच यूनिट थे, तो यूनिट नंबर थर्ड का एक चैप्टर है ये। स्कोर करने का सबसे आसान तरीका है कि आप यूनिट नंबर थर्ड को और यूनिट नंबर फाइव को कर लें। यूनिट नंबर फाइव आपका थ्योरी का है और यूनिट नंबर थर्ड आपका नॉर्मल शेयर्स और कैपिटल से है। एक बार वॉइस भी बता दीजिए फटाफट से, वॉइस क्लियर है आप सभी को? वॉइस बता दें फटाफट से। I have just purchase batch, now should approach study. बिल्कुल बिल्कुल आपको मैं अभी बता दूंगा एंड ऑफ द क्लास। और आज नया चैप्टर है, सभी को समझ में आएगा, ऐसा नहीं है कि नहीं समझ में आएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं valuation of shares. तो valuation of shares जो है ये दो पार्ट में डिवाइडेड है। सर दो पार्ट में क्या डिवाइडेड है ये? नंबर वन, नंबर टू। इसके अंदर दो मेथड्स है बेसिकली। एक है हमारा net assets method और जो दूसरा है ना, जो दूसरा है वो है हमारा अर्निंग मेथड। अर्निंग मेथड में, और इसे यील्ड मेथड भी बोलते हैं, यानी डिविडेंड के हिसाब से डिविडेंड मेथड भी बोल दो या यील्ड मेथड भी बोलते हैं। तो जब आएंगे तो इसके दोनों नाम भी लिख देंगे। तो एक है हमारा net assets method, ठीक है, net assets method. MCB on करना वहां से। और इस चैप्टर को बिल्कुल भी मत छोड़िएगा, ठीक है। अब सर सबसे पहला क्वेश्चन, कुछ बातें कर लेते हैं। क्वेश्चन मार्क ये है कि सर हम valuation of shares पढ़ क्यों रहे हैं, रीजन क्या है valuation of shares के पढ़ने के? तो इसके रीजन की बात करें ना तो काफी रीजन हो सकते हैं। मान लो हम एमेलगमेशन करते हैं, आप में से कुछ बच्चों ने एमेलगमेशन नहीं पढ़ा होगा और बहुत सारे बच्चों ने पढ़ लिया होगा एमेलगमेशन। सपोज करो हम एमेलगमेशन करते हैं। एमेलगमेशन मतलब कंपनी को सिंपल सी लैंग्वेज में बोलूं कंपनी को सिंपल हम बेच देते हैं, बेचना चाहते हैं। अगर हम कंपनी को बेचना चाहते हैं, एमलगमेशन करना चाहते हैं, तो उसके लिए कंपनी को बेचने के लिए, कंपनी को बेचने के लिए कैसे वैल्यूएशन लगाओगे? मान लेते हैं कंपनी के अंदर आपके दस हजार शेयर है और एक शेयर्स का प्राइस मान लो पाँच सौ रुपये है, तो आप कंपनी को बेच पता है कितने में पाओगे? दस हजार गुणा में पाँच इंटू में फाइव हंड्रेड, दैट इज आपका पचास लाख में इस कंपनी को बेचोगे। तो valuation of shares निकालने का, भाई जो लास्ट में आता है डोर को क्लोज भी कर दिया करो। तो जो valuation of shares निकालने का तरीका ये है, क्यों सीख रहे हैं सर इस चैप्टर को, एक बार मैं दोबारा सारा रिकॉल कर देता हूं। सर चैप्टर का नाम है हमारा valuation of shares. जो बच्चे लेट आए मैं एक बार रिकॉल कर देता हूं। और valuation of shares हमारा यूनिट नंबर थ्री का पार्ट है। इसमें दो मेथड है, एक है हमारा एसेट्स मेथड और एक है हमारा अर्निंग या dividend yield method के नाम से भी जानते हैं, इंट्रिंसिक मेथड भी इसको बोला जाता है। सर valuation of shares क्यों करते हैं? मान लेते हैं कि एक्स वाई जेड लिमिटेड एक कंपनी है और इस कंपनी के पास हजार शेयर है और इसका मार्केट प्राइस, फेस वैल्यू तो दस है, लेकिन इसका मार्केट प्राइस जो शेयर्स का है ना, मान लेते हैं कि एक हजार का है। नाउ ये कंपनी अपने आप को सोल्ड करना चाहती है किसी और कंपनी को। ये कंपनी चाहती है कि मुझे पी क्यू आर लिमिटेड खरीद ले। तो अगर ये कंपनी ये चाहती है कि इसको पी क्यू आर लिमिटेड खरीद दे तो कितने का बिकेगा? तो हम मार्केट प्राइस जो होता है ना, हजार इंटू हजार, यानी टोटल दस लाख रुपए में ये कंपनी बिक सकती है। तो आपने यहां देखा सर फेस वैल्यू का कोई मतलब नहीं बनता अगर हमें किसी कंपनी के बेचना है तो, ठीक है। दूसरा पॉइंट अगर हम लेके चले, क्यों वैल्यूएशन किया जाता है सर? वैल्यूएशन इसलिए किया जाता है कि आप अपने कंपनी का एक वैल्यूएशन लगा पाओ। जैसे कि सिंपल सी बात है, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन को ना आपने, आपने देखा होगा स्टार्टअप, उनको बाहर से फंडिंग मिलती है। तो बहुत सारे स्टार्टअप को जो फंडिंग मिलता है बाहर से, तो उस फंडिंग को पता है कैसे होता है, ये valuation of shares पहले करते हैं, उसकी कंपनी की नेटवर्थ क्या है उसके हिसाब से उनको शेयर्स मिलता है। तो सिंपल सी बात है, इन रीजन की वजह से हमारा valuation of shares निकाला जाता है। सर एक है हमारा net assets method, तो net assets method में कैसे निकालेंगे वैल्यूएशन वो देख लेते हैं। Net assets method, यहां लिखेंगे पर्टिकुलर। जनरली इस चैप्टर के अंदर हमारा कोई भी अकाउंट अकाउंट नहीं बनना, सिर्फ कैलकुलेशन वाला पार्ट होना है। net assets method में हम सबसे पहले लिख लेंगे एसेट्स वैल्यू। सर कौन से वाला एसेट्स वैल्यू? मार्केट प्राइस। जितने भी एसेट्स वैल्यू है उसका मार्केट प्राइस लिख लेंगे। इसमें से माइनस कर देंगे हम लाइबिलिटी। लाइबिलिटी कौन से वाला सर? लाइबिलिटी मार्केट प्राइस, यानी जो भी एसेट्स वैल्यू आएगा उसके अंदर हम हमेशा माइनस कर देंगे सर लाइबिलिटी वैल्यू। इसमें से हम जो भी आएगा माइनस करने के बाद, या फिर और भी आगे चलते हैं, इसमें से माइनस कर देंगे हम प्रेफरेंस शेयर होल्डर का जो भी क्लेम होगा, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी और क्लेम भी दोनों ही माइनस करेंगे। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और क्लेम व्हाटएवर कॉल वो भी माइनस कर दोगे यहां से। फाइनली आपको एक ना यहां एसेट्स का वैल्यू मिल जाएगा, दैट इज आपको मिलेगा नेट एसेट। एग्जाम्पल भी देखेंगे और इसमें वापस से ऐड ऑन कर देंगे नोशनल, नोशनल कॉल, वापस से ऐड ऑन कर देंगे नोशनल कॉल, ये आ जाएगा हमारा एसेट्स वैल्यू या नेट एसेट्स बोल लो या टोटल एसेट्स, या इसको हम नेट ना बोल के इसको ग्रॉस बोल देते हैं, ग्रॉस एसेट्स, और इसका नाम दे देते हैं नेट एसेट्स वैल्यू। चलिए सर दोबारा देखते हैं। सर हम कौन सा मेथड कर रहे हैं? सर net assets method कर रहे हैं। net assets method करने के लिए हमें सारे एसेट्स का वैल्यू ले लेना है। कौन सा? मार्केट। जिसका मार्केट वैल्यू नहीं होगा कौन सा वैल्यू ले लोगे? बुक वैल्यू। माइनस क्या कर दोगे? लाइबिलिटी। माइनस क्या कर दोगे? प्रेफरेंस शेयर। अगर प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड एविडेंट एरियर वेरियर है वो भी माइनस करोगे, ग्रॉस आएगा। ऐड कर दोगे नोशनल कॉल। अब नोशनल कॉल को समझ लेते हैं, पहले हम समझेंगे अभी आपका वैल्यूएशन शेयर्स, यानी एक शेयर्स का क्या वैल्यू होगा। तो वैल्यू पर शेयर जो आएगा सर कैसे आएगा? नेट एसेट्स जो निकाला है divided by number of shares, divided by number of shares. कई बार हम नंबर ऑफ shares की जगह पे वैल्यू ऑफ shares रख लेते हैं, ये आ जाएगा हमारा एक शेयर का वैल्यू। हम अभी सवाल देखेंगे, सवाल से क्लियर होगा। अब हमें समझना है सर नोशनल कॉल क्या होता है। सर नोशनल कॉल क्या होता है? नोशनल लिखना था, नोशनल। और नोशनल कॉल दो टाइम पे इस पे ऐड होगा। मैं सवाल बताऊंगा कब इसमें ऐड करना है, हर बार ऐड नहीं कर देना, कई बार ऐड हो भी सकता है और कई बार नहीं भी हो सकता, ठीक है ना। तो नोशनल कॉल क्या होता है? कॉल अमाउंट विच वॉज, या फिर मैं इसको बड़े आसान शब्दों में कह देता हूं अनकॉल्ड अमाउंट, अनकॉल्ड अमाउंट, ठीक है। चलिए सर, अनकॉल्ड अमाउंट मतलब एग्जाम्पल मान लीजिए दस हजार शेयर है at the rate ten rupees each, और जो पेड अप है वो आठ रुपए है। पेड अप कितना है यहाँ पे? आठ रुपए। तो आप देखिएगा यहाँ पे जो पेड अप है आठ रुपए है, तो कितने ऐसे रुपए हैं जो कि नहीं मांगे गए बताइए? दो रुपए। तो यहाँ पे नोशनल कॉल जो होगा ना इस वाले एग्जाम्पल में, दैट इज टेन थाउजेंड इंटू में टू, और ये होगा हमारा बीस हजार, ठीक है ना। क्या होगा ये? बीस हजार होगा। समझ में आ रही है यहां तक बात? क्लियर है यहां तक? तो नोशनल कॉल क्या होता है? अनकॉल्ड कैपिटल, ठीक है। कई बार ये यूज भी होगा, कई बार नहीं भी होगा। तो सिंपल सी बात है, सारे एसेट्स लाइबिलिटी को माइनस प्लस करके एक वैल्यू निकालते हैं, इससे निकलता है वैल्यू पर शेयर। इसके अंदर भी प्रेफरेंस शेयर का अलग निकालने को आ सकता है, इक्विटी शेयर का अलग निकालने को आ सकता है, दोनों अलग अलग हम देखेंगे। चलिए इस पे एक क्वेश्चन कर लेते हैं, बेसिक सा, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन, फिर हमें समझ में आ जाएगा टेंटेटिव आइडिया। कहता है the following balance sheet of X limited इकतीस मार्च दो हज़ार सत्रह। आपके सामने कुछ इक्विटी है और कुछ एसेट्स है। फॉर्मेट क्या कहता है साहब?
फॉर्मेट क्या कहता है? अरे एक लाइन तो एक्स्ट्रा खींच गया। अभी हम सिर्फ नेट एसेट से सीख रहे हैं। नेट एसेट यहां पे लिखेंगे पहले हम एसेट। एसेट्स में क्या क्या आएगा? मार्केट वैल्यू। पहला हमें गिवन है, अगर ध्यान से देखें तो पहला क्या गिवन है सर? चलो यही ले लेते हैं। टेंजिबल एसेट्स 5 लाख, लेकिन ना नीचे भी जानकारी कह रहा है the fix assets were independently valuation 3.5 lakh. कहता है फिक्स एसेट्स जो था वो 3.5 लाख का था और गुडविल का वैल्यूएशन कितना लगाया गया? 50,000 रुपए। इसका मतलब जो सर यहां पे फिक्स एसेट्स है और जो यहां पे गुडविल है इसको नहीं लेना आपने, क्योंकि इसके कौन से वैल्यू को कंसीडर करेंगे? मार्केट वैल्यू। तो यहां पे आ जाएगा फिक्स एसेट्स, यहां आ जाएगा फिक्स एसेट्स दैट इज आ गया आपका 3.5 लाख, और यहां पे क्या आ जाएगा सेकंड हमारा गुडविल, दैट इज कितने आ जाएंगे? 50,000। सर अदर एसेट्स की बात कर लेते हैं। करंट एसेट्स कहता है 2 लाख। इस क्वेश्चंस में हमें कोई और एसेट्स नहीं गिवन कि इसका वैल्यू क्या होगा, कुछ नहीं बता रहा, तो हम current assets as it is ले लेंगे। करंट एसेट ये आएगा हमारा 2 लाख। टोटल अगर कर लें हम इसको तो 6 लाख रुपए का हमारा ये एसेट्स कहीं ना कहीं बन रहा है। अब इसमें से लेस कर देंगे सर लाइबिलिटी। सर लाइबिलिटी में देखा जाए तो शेयर कैपिटल की तो बात ही नहीं करेंगे हम, रिजर्व एंड सरप्लस और ये भी हम इनकी बात नहीं करेंगे माइनस करते टाइम। हाँ प्रेफरेंस शेयर होता तो जरूर माइनस करते। अगर मैं फॉर्मेट में दिखाऊं तो देखो मैंने प्रेफरेंस शेयर बोला हुआ है, सिर्फ इक्विटी और रिजर्व एंड सरप्लस को नहीं लेंगे। लॉन्ग टर्म बोरोइंग 5% डिबेंचर 1 लाख रुपए का, तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग Sir long term borrowing एक लाख। अगर वॉइस अगर बीच में रुक जाए बाय चांस तो हैंड रेज कर दीजिएगा या कमेंट पे लिख दीजिएगा, पता चल जाएगा मुझे। लॉन्ग टर्म बोरोइंग के बाद अदर ट्रेड पेबल है हमारे पास, क्या है? Trade payable. Sir trade payable कितने दे रखे हैं? एक लाख तीस हजार, समझ रहे हो? अगर इन दोनों को हम माइनस कर दें तो हमारे पास जनरेट हो जाएगा, और तो कुछ है नहीं, नेट एसेट। नोशनल कॉल वगैरह चेक कर लो, नहीं है। बाकी नोशनल कॉल की मैं चर्चा करूँगा, होता क्यों है और ऐसा क्यों करते हैं। तो छह में से दो तीस माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा? तीन लाख सत्तर हजार, यही आएगा ना, तीन सत्तर। अब वैल्यू पर शेयर निकालने का क्या फॉर्मेट है, क्या फॉर्मूला है? अरे वैल्यू पर शेयर निकालने का क्या फॉर्मूला है? Value of share is equal to net asset divided by number of shares, और कौन से वाले शेयर? इक्विटी शेयर। तो मेरे एग्जाम्पल में आप देखोगे तो क्या पाओगे सर, यहाँ पे जो नेट एसेट्स का वैल्यू की बात करूँ तो वो निकल के आया 370। इसको डिवाइड कर देंगे नंबर से, तो आपको पता है कि चार लाख रुपए का है तो नंबर दस रुपए का एक है, तो नंबर इजीली निकाला जा सकता है। दैट इज चार लाख इनटू में डिवाइडेड बाय कितने आ गए? चालीस हजार। तो अगर यहाँ हम चालीस हजार कर दें तो एक शेयर का वैल्यू निकल जाएगा। कितना आ रहा है? नाइन पॉइंट टू फाइव, ठीक है ना, नाइन पॉइंट। इसको एक अलग ढंग से भी निकाला जा सकता है, आप ऐसे भी कर सकते हो, value of assets, value of asset, assets कह रहा हूं सॉरी, शेयर्स।
आप लिख लो नेट एसेट और मैंने बोला नीचे वैल्यू ऑफ शेयर लिख लो। नीचे मैंने क्या बोला, वैल्यू ऑफ shares. मेरा यहां अपना खुद का ये फॉर्मूला बनाया हुआ समझ लो। वैल्यू ऑफ shares का मतलब है कि आज शेयर कैपिटल कितने का है। तो देखो शेयर कैपिटल चार लाख का था, तो ऐसे सिचुएशन में आप क्या करोगे सर, तीन लाख सत्तर हजार डिवाइडेड बाई चालीस हजार मत करो, कितने कर दो, चार लाख, थ्री सेवेंटी डिवाइडेड बाई चार लाख, तो ये आ गया nine point sorry zero point zero point nine two five ये निकल के आया है। लेकिन सर पीछे के आंसर में और इस आंसर में तो फर्क है, यहां तो नाइन पॉइंट टू फाइव आ रहा है, तो यहां ये निकला है एक रुपए की वैल्यू, ये जो निकला है ना वो निकला है एक रुपए की वैल्यू ये बनेगी। अगर आपका एक रुपए फेस वैल्यू है तो उसका मार्केट प्राइस ये बनेगा। तो आपको फेस वैल्यू कितने का है, तो नाउ वैल्यू ऑफ shares निकलेगा आपका फेस वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दीजिए। फेस वैल्यू है कितने का, दस रुपए का एक फेस वैल्यू है और इनटू में जीरो पॉइंट नाइन टू फाइव, तो आपका रिजल्ट वही आ जाएगा नाइन पॉइंट टू फाइव। देखिए समझे, या पहले डिवाइड कर दीजिए या बाद में मल्टीप्लाई कर दीजिए, आप बात वही आ जाएगी। क्लियर है यहां तक? जितने बच्चे भी लाइव है सभी को क्लियर है, बता दे फटाफट से जितने बच्चे लाइव हैं। अंजलि, हंसुका, राघव, मेघा, लकी, रूपम, भूमि, रूपन, हिमांशी, जितने बच्चे लाइव है, कृष्णा, अमरजीत, आपको समझ में आ रहा हो तो पार्टिसिपेट करिए, बताते जाइए। आपके जो डाउट है hand to hand sort out होते जाएंगे। सर क्लियर है, सभी बच्चे कह रहे हैं क्लियर है। बहुत ही आसान चैप्टर और दस नंबर का एक सवाल आएगा ये दस नंबर का। देखो कॉर्पोरेट अकाउंट मुश्किल जरूर है, लेकिन स्ट्रेटेजी अगर बना लो ना आप तो कोई बच्चा इसमें फेल ही नहीं हो और मार्क्स भी अच्छे आ जाए। हम क्या करते हैं, पेपर जब भी एनालिसिस किया है ना तो पेपर टफ आया था, सौ नंबर का पेपर है, पेपर सब बहुत टफ था। कितने नंबर का टफ है ढूंढोगे तो पांच नंबर का पेपर टफ आया था। पांच नंबर का क्वेश्चन पता ही नहीं यार क्या पूछ लिया। उस सवाल की चर्चा होती है पूरे क्लासरूम के अंदर, पूरे एग्जामिनेशन हॉल में कि यार ये क्वेश्चन आया कहां से। उसकी चर्चा कोई नहीं करेगा जो नाइंटी फाइव का एज इट इज बुक से उठ के आया है, उसके किसी को लेना देना नहीं है। किसके पीछे भागेगा वो कि फाइव मार्क्स का यार पता नहीं कौन सा क्या पूछ लिया, ये वाला रह गया, ये हो जाता तो बढ़िया था। भाई उसके चक्कर में आपने नाइंटी फाइव गवा दिए। तो इसके अंदर आपके कुछ चैप्टर मुश्किल हैं, और बाकी जो सबसे मुश्किल चैप्टर था वो तो सेमेस्टर टू से हटा ही दिया गया होल्डिंग चैप्टर को। तो ये अब कई बच्चे बोलते हैं सर एमेलगमेशन थोड़ा टफ लगता है बच्चों को, मेरा मानना है एमेलगमेशन टफ लगता है, तो एमेलगमेशन भी दस का आ रहा है और ये भी दस का आ रहा है, तो पहले आप इसको ग्रैब कर लो ना, इसमें कुछ भी नहीं है, आप आगे आगे देखोगे बिल्कुल सिंपल यही फॉर्मेट में चलने वाला है।